कि यहाँ पे बोल रखा है कि the figure 2.6 show that the relation between the set P and Q, यानी कि ये एक पी क्यू, एक पी सेट है, ये क्यू सेट है, इसमें एक रिलेशन है जो कि आर डिफाइन है यहाँ से, ठीक है। रिलेशन आर डिफाइन है बिटवीन। अब इसको एक तो आपको लिखना है भाई सेट बिल्डर फॉर्म में, एक आपको लिखना है रोस्टर फॉर्म में, और what is the domain and range ये बताना है आपको। तो यहाँ से देखिएगा, पहले तो हम इसको किस फॉर्म में, सेट बिल्डर फॉर्म में देखते हैं भाई। सेट बिल्डर फॉर्म आपको पता है भाई, इसके रेस्पेक्ट में जितने भी इसके ऑर्डर्ड पेयर आ रहे हैं वो लिख दो, ठीक है। यानी कि यहाँ पे फर्स्ट है, फर्स्ट के एलिमेंट के रेस्पेक्ट में देखो दो ऑर्डर्ड पेयर है, फोर के रेस्पेक्ट में देखिएगा कि टू और माइनस तो दो ऑर्डर्ड पेयर है, ट्वेंटी फाइव के रेस्पेक्ट में कितने ऑर्डर्ड पेयर है, फाइव और माइनस फाइव। अब देखिएगा कि क्या है, तो यहाँ से सॉल्यूशन में अब आपको क्या करना है, डायग्राम को लिखते हुए, डायग्राम को देखते हुए ऑर्डर्ड पेयर बनाने कहीं पे, और पीछे वाले वाले क्वेश्चन में आपको देखिए ऑर्डर्ड पेयर के लिए पूरा सब कुछ बनाया हुआ दिया हुआ था, अब की बार आपको खुद को बनाना है, ठीक है। अब वो कैसे बनाएंगे वो अभी देखते हैं, ठीक है। पहला, पहला जो क्वेश्चन है वो क्या है, इन सेट बिल्डर फॉर्म, ये है। तो यहाँ पे जो आर, यानी कि आपके लिए जो आर आया है सेट बिल्डर फॉर्म का सेट क्या आएगा, यानी पहला जो एलिमेंट इधर देखो नाइन है और नाइन के साथ कितना है इधर, एक तो थ्री है और नाइन के साथ एक क्या है माइनस का थ्री है। इधर क्या है आपका फोर है, फोर कितने को तीर मारेगा, माइनस के टू को मारेगा, फोर मारेगा टू को। और यहाँ पे देखने लायक बात होगी कि ट्वेंटी फाइव कितने को तीर मारेगा, ट्वेंटी फाइव ये प्लस का फाइव को मारेगा और ये ट्वेंटी फाइव है वो क्या मारेगा, माइनस के फाइव को। अब देखिएगा कि ये आपको समझ में आया। अब दूसरा क्या लिखना है इसका, पहले तो ओ, यानी पहले हमने सेट बिल्डर फॉर्म लिख दिया इसका, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको थोड़ा सा सेट रोस्टर फॉर्म हमने पहले लिख दी भाई, कोई दिक्कत नहीं है, ये भी तो अपने को लिखना आना ही चाहिए था, ठीक है। तो पहले ये नहीं लिखना था अपने को, पहले इसका क्या लिखना था, सेट बिल्डर फॉर्म लिखना था, हमने रोस्टर फॉर्म अलग ही लिख दिया, ठीक है। तो पहले हम क्या लिखते हैं भाई, सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक है, ये सेट बिल्डर फॉर्म, आई बात समझ। अब इसमें देखो आप क्या रिलेशन बिठा सकते हो। सेट बिल्डर फॉर्म का मतलब एक हम उसको एक यूनिक प्रॉपर्टी दे पाएँ, यानी कि दुनिया वाले उसको एक रिलेशन से जान पाए, यही तो बात है। यदि कोई किस, यानी मैंने आपको समझाया कि दुनिया वाले को ये भी कष्ट है कि वो ये भी नहीं बता सकते कि मेरे को इसमें भी कष्ट है भाई, मैं इस सेट को एक छोटे से फॉर्मेट में देखना चाहता हूँ, यानी कि दुनिया के लिए एक कॉमन यूनिक प्रॉपर्टी दे दो जिससे वो इसको पहचान ले, ठीक है, वो देखते हैं भाई। अब देखिएगा कि जो रिलेशन आर होगा वो कैसे है, यानी हमेशा रिलेशन है, रिलेशन में किस तरीके के एलिमेंट्स आते हैं भाई, एक्स वाई टाइप के एलिमेंट आते हैं, ठीक है। जहाँ पे अब यहाँ से देखो, यदि ये सारे एक्स के एलिमेंट हैं, ये एक्स के बराबर है, ये भी एक्स के बराबर है, तो ये किसके फॉर्म में है भाई, स्क्वायर की फॉर्म में है। देखना चाहोगे तो ये किसकी फॉर्म में है भाई, यानी कि स्क्वायर की फॉर्म है। दुनिया वाले यदि इसको खोल के और देखेंगे तो इसको ये भी लिख सकते हैं, ये दुनिया वाले की नज़र में ऐसा भी है। और इधर देखेंगे तो इसके देखिए किसको स्क्वायर करने पे ये सब आ रहा है, माइनस टू को प्लस टू को करोगे तो फोर आएगा, फाइव को फाइव माइनस फाइव को करोगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, ये बात है। तो आप करने वाले हैं भाई, तो ये क्या है भाई, एक्स क्या है, X is a square of Y, यानी कि वाई का क्या है, स्क्वायर है ये, आई बात समझ में। तो यहाँ से आपको मिलने वाला कि एक्स है वो स्क्वायर ऑफ वाई है, और यहाँ से और जो एक्स है वो कहाँ से बिलोंग कर रहा है, पी से, एंड जो वाई है वो कहाँ से बिलोंग कर रहा है, क्यू से। और ये अपने पास सेट बिल्डर फॉर्म आई इसकी। तो आप यहाँ से लिख सकते हो, वाई को पकड़ोगे, ठीक है, अब वाई को पकड़ोगे तो क्या आएगा आपके लिए कि एक्स है वो स्क्वायर है किसका, वाई का, तो जो वाई है ना उसका स्क्वायर कर दो तो वो किसके इक्वल आ जाएगा, एक्स के इक्वल आ जाएगा, ये बात है। यानी कहने का मतलब है X is the square of Y, ये बात, ठीक है। यानी कि यहाँ पे जितने भी एलिमेंट हैं उनका स्क्वायर इधर बैठा हुआ है, क्या है कि नाइन है, थ्री का स्क्वायर कितना है नाइन, ये क्या है फोर, यानी कि ये कहने का मतलब है। अब दुनिया वाले उसको ये कहना कह के पूछो, यानी कि आपको बुलवाना चाहते हैं कि आप ये बुलाओ, यानी कि दुनिया को ये चाहिए, ठीक है। अब चाहिए, अब चलिए कि सेट बिल्डर फॉर्म, अब यहाँ से रोस्टर फॉर्म अपने आप ही आ गई। देखोगे तो यहाँ से थ्री, अब ये एक्स क्या है भाई, थ्री का होल स्क्वायर है, यानी थ्री का स्क्वायर, तो एक्स क्या है, X is the square of Y, यानी कि वाई का स्क्वायर क्या है, एक्स है, इस प्रकार से ये बात है। तो यहाँ से आई होप आपको बातें क्लियर हुई होगी, तो क्लियर हुई होगी तो चलिएगा। अब इसका क्या आ गया आपके पास, डायग्राम भी हमने बना दिया। अब देखो what is the domain, तो आपको इस फॉर्म में देखिएगा कि क्या इसके यहाँ पे देखो रेंज के, यानी जो रिलेशन लिखा आपने सेट बिल्डर फॉर्म के, सॉरी रोस्टर फॉर्म के अंदर, अब उसमें देखिएगा कि जो पहला एलिमेंट है वो आपका डोमेन का एलिमेंट है, तो जितने भी यहाँ पे वाइट वाले हैं वो आपके डोमेन के एलिमेंट है। क्या इस सेट के सारे के सारे एलिमेंट आपके डोमेन में आ रहे हैं? सही बात आ रहे हैं। तो यहाँ से आप लिख दीजिएगा कि डोमेन डोमेन इक्वल टू क्या आएगा भाई, डोमेन इक्वल टू आएगा नाइन आपका, इधर फोर आएगा और इधर से ट्वेंटी फाइव आएगा। अब रेंज का क्या है भाई, रेंज, रेंज इधर कितने पे मैप हो रहा है, यानी रेंज का मतलब ये देखिएगा कि वन है वो ऐसे ही बैठा हुआ है, यहाँ पे कोई काम ही नहीं है इसका, तो, तो इसका मतलब ये रेंज का एलिमेंट तो है नहीं। यहाँ पे five three two two minus का टू माइनस थ्री फाइव है, तो यहाँ से कितना आएगा, माइनस का फाइव आएगा, थ्री आएगा, टू आएगा, फिर क्या आएगा, प्लस का टू आएगा, थ्री आएगा, फाइव आएगा, ये इसके रेंज एलिमेंट्स होंगे। यदि आपको इसकी डोमेन पूछे तो पूरा जो क्यू सेट होगा वो आपके लिए क्या होगा, को डोमेन, सॉरी को डोमेन, को डोमेन, ठीक है। ये सारे के सारे क्या आने वाले हैं, को डोमेन में आने वाले।